राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज nagpur विश्वविद्यालय का 110वां दीक्षांत समारोह गुरुवार को 13 अप्रैल 2023 को दोपहर 2 बजे डॉक्टर वसंतराव देशपांडे मेमोरियल हॉल civil lines nagpur में आयोजित किया गया, जहां राज्यपाल रमेश बैस की मुख्य उपस्थित रही। यह कार्यक्रम विश्वविद्यालय की स्थापना के 100वें वर्ष पूरा किए जाने और इस शैक्षणिक वर्ष को शताब्दी वर्ष के रूप में मनाए जाने के उद्देश्य से आयोजित किया गया। इस दीक्षांत समारोह में 1,01,722 डिग्री अभ्यर्थियों और 330 छात्रों को डिग्री प्रदान की गई।
विश्वविद्यालय अपनी स्थापना के 100 वर्ष पूरे कर रहा है और इस शैक्षणिक वर्ष को शताब्दी वर्ष के रूप में मनाया गया। विश्वविद्यालय से संबद्ध महाविद्यालय एवं स्नातकोत्तर शिक्षा विभाग के माध्यम से विद्यार्थियों को ज्ञान प्रदान करने का कार्य निरंतर जारी है। विश्वविद्यालय बड़ी संख्या में परीक्षाएं आयोजित कर रहा है और सभी की भागीदारी महत्वपूर्ण है। दीक्षांत समारोह में विंटर 2021 और समर 2022 में आयोजित परीक्षा में क्वालिफाई करने वाले कुल 108 विद्यार्थियों को मेडल और पुरस्कार वितरित किए गए। समारोह की अध्यक्षता राज्यपाल रमेश बैस ने की। साथ ही अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद नई दिल्ली के अध्यक्ष डॉक्टर टी जी सीताराम मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित रहे और उन्होंने दीक्षांत भाषण दिया। विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर सुभाष चौधरी ने स्वागत परिचयनात्मक भाषण दिया। इसके अलावा इस समारोह में विश्वविद्यालय प्रबंधन परिषद के सदस्यों के साथ-साथ सभी संकायों के डीन उपस्थित रहे। इस दीक्षांत समारोह में विभिन्न परीक्षाओं में उत्कृष्ट परिणाम प्राप्त करने वाले मेधावी छात्रों को एक सौ सत्तावन स्वर्ण पदक, 9 रजत पदक और 29 नकद पुरस्कार सहित कुल एक सौ पंचानवे पुरस्कार वितरित किए गए। इस दीक्षांत समारोह में प्रदान किए गए पदकों पुरस्कारों में सबसे अधिक पदक एवं पुरस्कार सुषमा को प्रदान किए गए। नंदिनी समीर सोहोनी ने जीते 7 स्वर्ण पदक और 2 पुरस्कार। वहीं विक्की सुधाकर पडोले ने 7 स्वर्ण पदक जीते। वहीं अनुकृपया रविंद्र कुमार प्रसाद ने 5 स्वर्ण पदक जीते। वहीं आदर्श कमलदास गिरोपुंजे ने 4 स्वर्ण पदक और 1 रजत पदक भी जीते। वहीं सोमराज पुंडलिक गिराड़कर को 4 स्वर्ण पदक मिले और 1 पुरस्कार भी मिला। राजश्री भोजराज धबाले को 4 स्वर्ण पदक और 1 पुरस्कार से सम्मानित किया गया। INBCN NEWS के लिए राजकुमार मोड़ के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।